दोस्तों डी ट्रिपल एस बी के द्वारा सात डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट कोड से रिलेटेड एक लेटेस्ट अपडेशन हो जारी की है अभी अभी थोड़ी देर पहले Official Website पे। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो एग्जामिनेशन 22, 24 और 25 नवंबर 2021 को होने वाली हैं डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट कोड से रिलेटेड, यानी पोस्ट कोड हैं इकतीस बटा इक्कीस, दो बटा इक्कीस, तैंतालीस बटा बीस, पंद्रह बटा बीस, चार बटा इक्कीस, पच्चीस बटा इक्कीस और बानवे बटा बीस। इनके एडमिट कार्ड हैं वो डाउनलोड होने शुरू हो चुके हैं। यहाँ पे लिंक एक्टिवेट हो चुका है। जैसे आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे उसके बाद ऐसा एक पेज निकल करके आएगा। उस पर आपको अपना एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ फिल कर देना है। लॉगिन करोगे उसके बाद आप अपना जो एडमिट कार्ड है वो आसानी से डाउनलोड कर पाएंगे। अब मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन सी एग्जामिनेशन जो डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट कोड से रिलेट करती हैं और क्या पोस्ट का नाम है जो एग्ज़ाम अभी कंडक्ट करवाया जाएगा डी ट्रिपल एस बी के द्वारा 22, 24 और 25 नवंबर 2021 को। आप यहाँ पे देख सकते हैं 22 नवंबर को जो एग्ज़ाम होगा वो किस पोस्ट कोड से रिलेटेड होगा, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इकतीस बटा इक्कीस और पोस्ट है ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर यानी टीजीटी डेफ एंड डम की, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके अलावा बात करें कि दो बटा इक्कीस और ये दो बटा इक्कीस पोस्ट कोड आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये भी बाईस नवंबर 2021 को ही होगा। और टेक्निकल असिस्टेंट प्रिंटिंग ये एग्ज़ाम भी 22 नवंबर 2021 को कंडक्ट करवाया जाएगा और इसके एडमिट कार्ड आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, जो मैंने अभी प्रोसीजर आपको बताया उस प्रोसीजर से, ठीक है। इसके बाद बात करें तो तैंतालीस बटा बीस जो वर्कशॉप इंस्ट्रक्टर की पोस्ट है और ये 24 तारीख को एग्जाम होगा, इसके एडमिट कार्ड आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा पंद्रह बटा बीस जो हिंदी ट्रांसलेटर कम असिस्टेंट की पोस्ट है, ये भी 24 तारीख को एग्जाम होगा और आप यहाँ पे देख सकते हैं जो पंद्रह बटा बीस है हिंदी ट्रांसलेटर कम असिस्टेंट इसका, और चार बटा इक्कीस आप यहाँ पे देख सकते हैं टेक्निकल असिस्टेंट केमिकल की, तो ये भी एग्ज़ाम 24 नवंबर 2021 को ही कंडक्ट करवाया जाएगा। एडमिट कार्ड आप Official Website पे जा कर के डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा बात करें तो चार बटा इक्कीस हो गया और पच्चीस बटा इक्कीस, पच्चीस बटा इक्कीस जो साइंटिफिक असिस्टेंट असिस्टेंट बायोलॉजी की पोस्ट है, ये एग्जाम होगा 25 नवंबर को। और इसके अलावा बानवे बटा बीस जो लाइब्रेरियन की जो पोस्ट है उसका भी एग्ज़ाम 25 नवंबर 2021 को होगा। इनके एडमिट कार्ड आप Official Website पे जाकर के लिंक आपको मिल जाएगा या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट लिंक दे दूंगा, जा करके आप इस पेज पे पहुंचोगे और इस पेज पे आपको अपना एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ फिल कर देना है। आप अपना जो एडमिट कार्ड है वो आसानी से डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अभी के लिए यही अपडेशन थी आप सभी के लिए और आगे ऐसी ही लेटेस्ट अपडेशन और इन्फॉर्मेशन के साथ मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बने रहिए मेरे साथ। Thank you so much.